नमस्कार दोस्तों उत्तरपरदेश बुलन सहर के बाहु बली नेता पूर्विधायक गुड्डू पंडित के आवास पर नोटिस चपका दिया गया जिसमें पुलिस ने पूर्विधायक गुड्डू पंडित पर जान बूच कर परवासी भीड को भोजन का लाल्च देकर इकठा करने का आरोप लगाया है बाहु बली पूर्विधायक के इस कृत को पुलिस ने लागडाउन का उलंगन मानते हुए कारवाई करने की चेतानी दी है आपको बता दें की पूर्विधायक गुड्डू पंडित लागडाउन के दर्म्यान परवासी मजदूरों को अपने आवाज पर रोक कर उनकी मरत के लिए उनके भोजन पानी की ब्यस्था करवा रहे हैं परेश्थान मजदूर को उनके घर तक भी पहुचा रहे हैं पूर्विधायक गुड्डू पंडित साथी फोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड करके वह प्रसासन की ब्योस्था पर सवाल भी खड़े कर रहे हैं जिसका रड़ पुलिस के नोटिस को पूर्विधायक गुड्डू पंडित ने सियासत और दबाव बताते हुए कहा कि मजदूरों के लिए सबने दर्वाजा बंद कर दिया है क्या वह भी मजदूरों के लिए दर्वाजा बंद कर दें उनका कसूर इतना है कि वह परवासी मजदूरों की मरत कर रहे हैं जो आगे भी वह करते रहेंगे आपको बता दे कि पुलिस द्वारा पूर्विधायक गुड्डू पंडित के घर पर पुलिस ने जो नोटिस चपकाई थी गुड्डू पंडित ने सोशल मेडिया पर वारल कर खुर को गरीबों का रहनुआ पताने की कोसिस की है बाहु बली पूर्विधायक गुड्डू पंडित के उपर एक बार फिर पुलिस की कारवाई हो रही है गुड्डू पंडित बाहर से आए हुए परवासी जो मर्दूर थे उनके लिए भोजन की भी विवस्था कर रहे हैं साथ ही उनको घर भी पहुचा रहे हैं लेकिन फिर भी पुलिस उनके खिलाप का रवाई कर रही है दोस्तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो देखने के लिए धन्नवाद